हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हमारे पास ये प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि 3√2 एक अपरिमेय संख्या है। तो इसको भी हम विरोधाभास यानी कॉन्ट्रडिक्शन से प्रूव करेंगे। यानी पहले हम ये मान के चलेंगे ये एक परिमेय संख्या है, फिर ऐसी परिस्थितियां आएंगी कि जिससे हमारी कल्पना गलत साबित होगी और ये बाद में प्रूव हो जाएगा कि हाँ ये एक अपरिमेय संख्या है। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने कहा हमें लिखना है माना 3√2 एक परिमेय संख्या है। अब ये परिमेय संख्या है तो किसी भी परिमेय संख्या को हम किस तरह से लिखते हैं, ए अपॉन बी करके, जहां ए और बी पूर्णांक हैं, ठीक है ना, और ए बी का कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, बट पूर्णांक है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे हम क्या करेंगे, 3 को नीचे लेके जाएंगे तो रूट टू हो जाएगा ए अपॉन थ्री बी। अब पहले राइट हैंड साइड को देखो, ए अपॉन थ्री बी एक परिमेय संख्या है, संख्या है क्यों? क्योंकि ए भी पूर्णांक है, बी भी पूर्णांक है, तो ये पूर्णांक है, ये पूर्णांक है, दोनों पूर्णांक हो गए, पूर्णांक अपन पूर्णांक परिमेय संख्या होती है, तो क्योंकि ए बी पूर्णांक है तो इसीलिए ये एक परिमेय संख्या है। लेकिन रूट टू एक अपरिमेय संख्या होती है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है। अब यहां पे ये अपरिमेय है, ये परिमेय है, तो यानी अब क्योंकि ये इक्वल नहीं होते हैं, जो अपरिमेय है वो परिमेय के इक्वल नहीं होता है, अपरिमेय और परिमेय इक्वल नहीं हो सकते हैं। अब लेकिन ऐसा क्यों है? क्योंकि हमने हमारी कल्पना गलत थी, अर्थात हमारी कल्पना त्रुटिपूर्ण थी। ये शुद्ध हिंदी का शब्द है, त्रुटिपूर्ण यानी गलत थी। तो इससे क्या साबित होता है, जो 3√2 यानी हमारी जो कल्पना, कल्पना क्या थी, परिमेय संख्या, वो गलत है तो वो अपरिमेय हो गई, एक अपरिमेय संख्या है। ओके, तो आई होप आपको समझ आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर।